Hello friends, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Rahul exam rays पे। सो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के लिए रीजनिंग की एक और क्लास लेके आ चुका हूँ जो कि आप लोग के NCL एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनको ध्यान से पढ़िएगा और ध्यान से इनके आंसर दीजिएगा, ठीक है। और हो सके तो अपने घर पे डेली बेसिस पे इसकी प्रैक्टिस करें रीजनिंग की, ताकि आप लोग के NCL एग्जाम में परफॉर्मेंस अच्छी खासी बनी रहे, ठीक है। Telegram channel को अगर ज्वाइन नहीं किया, Telegram channel को ज्वाइन कर लें, rahul exam rays के नाम से है, ठीक है, जहाँ से आप लोग इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, बगल में दिख रहे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि हमारे नई वीडियो की अपडेट आप लोगों को टाइम पर मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं क्वेश्चंस की ओर, देखते हैं आज के हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या हैं। सो फ्रेंड्स, हमारा पहला क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। बताइए पहला क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे हम लोग। नाटक का संबंध मंच से है, तो टेनिस का संबंध किससे होगा बताइए। तो उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोग का। जैसे देखिए, नाटक कहाँ पर होता है, मंच पर किया जाता है। उसी प्रकार से टेनिस जो खेल है वो कहाँ खेला जाता है, ऑप्शन नंबर सी कोर्ट में खेला जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। प्रश्न हमारा अगला, कीटाणु का संबंध बीमारी से है, युद्ध का संबंध किससे होगा दिए गए ऑप्शन के अकॉर्डिंग। तो देखिए फ्रेंड्स, जिस प्रकार कीटाणुओं के द्वारा बीमारी फैलती है, उसी प्रकार युद्ध से क्या होता है, विनाश होता है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए प्रश्न हमारा अगला, कुत्ता का संबंध किससे है, स्वानीय से। तो घोड़ा का संबंध किससे होगा हमें बताना है। तो बताइए यहाँ राइट आंसर कहने वाला है। तो देखिए फ्रेंड्स, जिस प्रकार कुत्ते के शरीर में एक अहम पार्ट होता है, यानी कि अहम अंग होता है, वो क्या है, स्वानीय, यानी कि सांस लेने के लिए जो उसकी नाक होती है। उसी प्रकार से घोड़े के लिए जो क्या होता है मुख्य पार्ट उसका खुर होता है, ऑप्शन के अकॉर्डिंग यहाँ पर, ठीक है। चलिए प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला हमारा, इसको सॉल्व कीजिए आप लोग, इसका क्या आंसर आता है बताइए। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको इसका सही आंसर निकाला होगा। तो देखिए ये जो कैट है, सी ए टी, सी यानी कि सी की प्लेस वैल्यू क्या है अल्फ़ाबेट में, कितने नंबर पे आता है सी, तीसरे नंबर पे आता है ए, पहले नंबर पे आता है टी, ट्वेंटी यानी कि बीसवें नंबर पे आता है। ये हमें मिल गया संख्या। इसी प्रकार से हम मैट का निकाल लेते हैं, एम ए टी मैट, ठीक है। एम कितने नंबर पे आता है, तेरह नंबर पे आता है, ए एक पे और टी ट्वेंटी पे। तो तेरह एक सौ बीस कहाँ है, ऑप्शन नंबर डी में। क्लियर है। चलिए प्रश्न हमारा अगला, नंबर सीरीज, इसको सॉल्व कीजिए, वीडियो को पोस्ट कर लीजिए आप। सो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने इसका आंसर निकाला होगा, राइट। चलिए इसको सॉल्व कैसे करते हैं हम, जैसे देखिए यहाँ पर पाँच, ठीक है, अगर फाइव का स्क्वायर करते हैं तो क्या बनता है पच्चीस, ठीक, पच्चीस का गुणा करेंगे हम चार में तो कितने हो गए, पच्चीस चौको सौ। इसी प्रकार से अगर हम सात का स्क्वायर करते हैं ठीक, कितने हो गए? फोर्टी नाइन, सात उनचास हो गए। उनचास गुणा चार करते हैं तो कितने हो जाते हैं हमारे यहाँ पर, इसको कर लीजिए आप लोग एक बार। उनचास चौको नौ चौक छत्तीस, तीन सोलह और तीन कितने हो जाएंगे हमारे उन्नीस। ठीक है, तो कितने हो रहे हैं वन नाइन्टी सिक्स। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर कौन सा हो रहा है, बी। चलिए प्रश्न हमारा अगला है छः, इसको सॉल्व कीजिए आप लोग, ये भी नंबर सीरीज का क्वेश्चन है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने इसका आंसर सही नहीं दिया होगा। देखिए कैसे करते हैं इसको। सोलह, सोलह का स्क्वायर रूट क्या होता है, चार होता है। ठीक है, चार में से अगर दो घटाएंगे तो कितना बचेगा, दो। दो का स्क्वायर कितना होता है, चार, जो कि ये है। क्लियर है। सेम इसी प्रकार से नौ, नौ किसका स्क्वायर रूट है, तीन का है। तीन में से दो घटाए तो कितना बचा हमारा एक, एक का स्क्वायर कितना हुआ एक, जो कि ऑप्शन नंबर सी है। I hope आप लोग को समझ आया होगा। चलिए प्रश्न की ओर बढ़ते हैं अगले हमारे। तो बताइए क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा, निम्नलिखित में से उस विकल्प को चुनिए जो अन्य तीन विकल्पों से भिन्न है। तो बताइए यहाँ पर दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प भिन्न है, यानी कि तीन इसमें क्या होंगे, एक जैसे होंगे और एक सबसे अलग होगा। तो यहाँ जो राइट आंसर आप लोग को ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, दांत। ठीक है फ्रेंड्स, दांत को छोड़ के सभी चीज़ यानी कि जीभ, नाक, कान, ये तीनों क्या है हमारे सेंसेस है, यानी कि ज्ञानेंद्रियाँ हैं। बट क्या है, दांत हमारे सेंसेस नहीं है, दांत यहाँ क्या हो गया, भिन्न हो गया। चलिए प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हमारे अगले। ठीक है, ये क्या पूछा, निम्नलिखित विकल्पों में से भिन्न विकल्प चुनिए। इसमें भी हमें भिन्न विकल्प चुनना है। बताइए यहाँ पर सबसे भिन्न कौन सा विकल्प है। राइट आंसर आप लोग को ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बांध। ठीक है, नदी हो गया, पर्वत हो गया, जंगल, ये सब क्या है, प्राकृतिक यानी कि प्राकृतिक रूप से निर्मित चीज़ें हैं। ठीक है, अब ये क्या है बांध, ये क्या है, कृत्रिम रूप से बना हुआ बांध है। ठीक है, यानी कि बांध का निर्माण कैसे हुआ है, कृत्रिम रूप से हुआ है, और नदी बांध और पर्वत जंगल का किससे हुआ है, प्राकृतिक रूप से निर्माण हुआ है। तो ध्यान रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, निम्नलिखित विकल्पों में से भिन्न विकल्प चुनिए। तो बताइए फिर से एक बार और भिन्न विकल्पों को चुनिए दिए गए ऑप्शन के अकॉर्डिंग। यहाँ पर कौन सा राइट आंसर रहने वाला है, तो आप लोग यहाँ पर साफ साफ देख सकते हैं ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। सबसे भिन्न यहाँ कनाडा दिख रहा है हम लोग को। ठीक है, क्योंकि यूरोप, एशिया, अफ्रीका क्या है, महाद्वीप है, बट कनाडा कोई महाद्वीप नहीं है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेंथ है हमारा, निम्नलिखित में से विषम शब्द को चुनिए। तो बताइए यहाँ पर सबसे विषम कौन सा विकल्प होगा। राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी है, ठीक है, संपर्क में और साथ साथ, ठीक है। यहाँ पर देखिए जैसे दिन का रात्रि, ऊपर का नीचे, छोटा का बड़ा, ठीक है, ये सब, ये तीनों क्या हो रहे हैं, ये विलोम शब्द हैं, ये तीन क्या हैं, विलोम शब्द हैं, ठीक है, ऊपर नीचे विलोम शब्द है, छोटा बड़ा विलोम शब्द है। परंतु ये जो संपर्क में और साथ साथ, ये क्या है, एकमात्र यही है जो कि पर्यायवाची दिख रहा है यहाँ पर। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया यहाँ पर, विषम हो गया। प्रश्न हमारा ग्यारह, नीचे दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द चुनिए। तो बताइए यहाँ पर इनमें से कौन सा सबसे मतलब विषम शब्द है, ऑड वर्ड ढूंढना है हमें। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने इसमें ऑप्शन नंबर डी को पकड़ लिया होगा। जैसे देखिए चार का स्क्वायर सोलह, पाँच का पच्चीस, ठीक है, छः छिंग छत्तीस, सात सात उनचास, यानी कि छः का स्क्वायर और सात का स्क्वायर इधर है, इधर चौंसठ आठ का स्क्वायर और नौ का स्क्वायर है, परंतु यहाँ क्या है, सात का स्क्वायर प्लस एक और पाँच का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे भिन्न क्या हो गया, डी, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है हमारा फ्रेंड्स, ब्लड रिलेशन का, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, आप लोग वीडियो को पोस्ट कर सकते हैं और इसको सॉल्व कीजिए। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने इसका राइट आंसर निकाला होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम फीमेल के लिए सर्कल यूज़ करेंगे और मेल के लिए ट्रायंगल यूज़ करेंगे, ठीक है। इस प्रकार से हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है हमें, एक लड़की, सॉरी यहाँ पर लड़की नहीं लड़के होगा, लड़के, ठीक है। एक लड़के की ओर संकेत कर सुधा ने कहा, किसकी ओर संकेत कर रहा है, लड़के की ओर संकेत कर रहा है कौन, सुधा कर रही है, सॉरी सुधा संकेत कर रही है। और क्या कहती है, वहाँ मेरे ससुर के, संकेत कौन कर रहा है, सुधा कर रही है, यानी कि नंबर वन पे कौन आएगी, सुधा, सर्कल। वह मेरे ससुर के, ससुर यानी कि ट्रायंगल, दो नंबर, वह मेरे ससुर के एकमात्र पुत्र, इसके ससुर के एकमात्र पुत्र यानी कि इसका हस्बैंड, ठीक है। अगर इसके ससुर का एकमात्र पुत्र कौन होगा, इसका हस्बैंड ही तो होगा जिससे इसकी शादी होगी, यानी कि ये क्या हो गया आपस में हस्बैंड वाइफ हो गए। तो क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, वह मेरे ससुर के एकमात्र पुत्र का पुत्र, वह कौन है, ये, ये तीन नंबर और ये चार नंबर। तो हमारा यहाँ पर ये क्या है, बन चुका है। तो देखिए, एक लड़के की ओर संकेत कर सुधा ने कहा, सुधा ने कहा वह मेरे ससुर, वह मेरे ससुर, ससुर ये है, ससुर का एकमात्र पुत्र, एकमात्र पुत्र कौन हो गया, ये हो गया, ठीक है, जो कि आपस में क्या हो गया, हस्बैंड वाइफ, यानी कि इसका क्या हो गया, ये हस्बैंड हो गया। का पुत्र, का पुत्र यानी कि इन दोनों का पुत्र कौन हो गया, ये वह, ये कौन है, ये वह है, वह, ये वह, ठीक। तो अब क्या बोला है, लड़के का सुधा से क्या संबंध है, यानी कि यह, ये लड़का जो है ये वह लड़के का सुधा से, यह सुधा से क्या संबंध है? तो हमें बताना है सुधा लड़के को क्या बुलाएगी, सुधा लड़के को क्या बुलाएगी? पुत्र बुलाएगी। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है यहाँ पर, ठीक है। सुधा का यानी कि लड़के का सुधा से क्या संबंध है? पुत्र का संबंध है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन हमारा, इसको सॉल्व कीजिए। अगर ये क्वेश्चन दे रखा है friends M O E A S J T Z, वो इनके नीचे संख्या दे रखी है, ठीक है। तो दिए गए अक्षर समूह का सही संख्या कोड चुनिए, यानी कि इसका सही संख्या कोड क्या होगा हमें बताना है। दिए गए विकल्पों में से राइट आंसर क्या रहने वाला है। तो देखिए इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए जैसे यहाँ पर जो कोड दे रखे हैं इनके M O E A S J T Z के जो नीचे कोड दे रखे हैं, इसी कोड से हम इसको बनाएंगे ईस्ट को, ई ए एस टी। ई का कोड क्या है? सेवन, ए का कोड क्या है? सिक्स, ठीक है, एस का कोड क्या है? टू, टी का कोड क्या है? फोर। क्या है ये? Seventy six twenty four, seventy six twenty four, option number C will be right. चलिए क्वेश्चन नंबर हमारा अगला है, यदि b is equal to two तो बी ए जी बराबर टेन, तो बी ओ एक्स हमें निकालना है। तो बताइए यहाँ पर राइट आंसर कैसे निकलेगा। तो देखिए अगर बी बराबर दो दे रखा है हमारा यहाँ पर, तो बी ए जी बैक बराबर दस कैसे आ सकता है, हम यहाँ देख लेते हैं। दो, ए की प्लेस वैल्यू क्या होती है? एक होती है, और जी की प्लेस वैल्यू क्या होती है? सेवन होती है। तो कुल मिला के कितने हो गए? ये टेन हो गए। टू वन थ्री और सेवन कितने हो गए? टेन हो गए। इसी प्रकार से हम बॉक्स का निकाल के देखते हैं, ठीक। बी ओ एक्स, पी की प्लेस वैल्यू यहाँ पर क्या दे रखी है? दो दे रखी है, ओ पंद्रह, एक्स की वैल्यू कितनी होती है? चौबीस होती है, ठीक है। अभी इन सबको क्या करना है आप लोग को? प्लस करना है, ठीक है। तो पंद्रह और चौबीस कितने हो गए आप लोग के? थर्टी नाइन हो गए, और थर्टी नाइन प्लस टू कितने हो गए? कितने हो गए? फोर्टी वन हो गए। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा, फोर्टी वन। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन फिफ्टीन, गंध का संबंध फूल से है तो स्वाद का संबंध किससे होगा? दिए गए विकल्पों में से कौन सा राइट आंसर रहने वाला है? तो बताइए। तो देखिए फ्रेंड्स, जिस प्रकार से गंध किससे निकलती है? फूल से निकलती है, उसी प्रकार से स्वाद हमें किससे मिलता है? तो भोजन से मिलता है, ठीक। गंध किस में होती है? फूल में होती है, तो स्वाद किस में होता है? भोजन में होता है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए प्रश्न हमारा सिक्सटीन, हमारा एक पंक्ति में मोहन दाईं ओर से पंद्रहवें स्थान पर है और बाईं ओर से सोलहवें स्थान पर है, तो कितने व्यक्ति और शामिल किए जाएं कि कुल पचास व्यक्ति हो जाएं? तो इस प्रकार के क्वेश्चन करने के लिए मैंने एक फॉर्मूला बताया था आप लोग को, T is equal to L plus R minus one, ठीक है। दाईं ओर से बाईं ओर से इस साइड में और कुल व्यक्तियों की संख्या इधर आएगी और माइनस एक, माइनस एक क्यों आता है आप लोगों को मैंने बताया था, ठीक है, तो देखिए इस फॉर्मूला के थ्रू आप लोग इसको सॉल्व कीजिए। टी के जगह पे क्या आएगा यहाँ पर 50 आएगा, यानी कुल व्यक्तियों की संख्या कितनी है 50 है। इक्वल टू एल कितना है हमारा 16, बाईं ओर से कितना है 16वें स्थान पर है और दाईं ओर से कितना 15वें स्थान पर है, माइनस वन। इसको सॉल्व कीजिए आप लोग, 50, ठीक है, 16 में से 1 गए तो कितने बचे 15 प्लस 15 कितने हो गए हमारे यहाँ पर 30 हो जाएंगे। ठीक है, 30, 50 में से 30 इधर ले आओ, कितने बचे यहाँ पर 20, यानी कि फ्रेंड्स इसका आंसर क्या आ रहा है 20 आ रहा है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सी हो जाएगा। ठीक है, तो 20 और व्यक्ति होंगे जिनको शामिल किया जाएगा, तब जाके कुल व्यक्ति कितने हो जाएंगे हमारे 50 हो जाएंगे। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सी हो जाएगा। सो फ्रेंड्स ये थे आप लोग के आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आप लोग के NCL परीक्षा के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो आई होप फ्रेंड्स आप लोग को आज की वीडियो पसंद आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साथ के लिए। बाय बाय, टेक केयर, वंदे मातरम, जय हिंद।